सत्संग सुनने के लिए और गुरुदेव के पावंदर्शन के लिए जो भी सौभाग्यशाली आए हैं उन सभी के चरणों में वंदन भगवान गणपती जी के बारह नाम नारद पुराण में बताए है बहुत सुन्दर और फिर वो बारह नाम बता कर ये कहा है के इन बारह नामों का जो चरण करता है रोज सुबै शाम नाचा विग्ण भयम तस्य सर्व सिद्धी करम प्रभो विग्ण और भय उसके जीवन में नहीं रहेंगे सर्व सिद्धी करम प्रभो खूब ध्यान देना क्रपा करके आप में से कई सत्संगी साधकों ने गुरु अश्टकम का पाठ भी किया है आज भी हम थोड़ा करेंगे गुरु अश्टकम क्या है शंक्राचार्य जी द्वारा रचा गया है आठ साल की उम्रती उनकी जब तब उनके मन में अपने गुरु देव गोविंद पाधाचार्य जी से दिख्षा लेने की इच्छा हुई केरल प्रदेश में जन्मे थे मैं सेवादारी बाई बैनों से निविदन करूँ गुरु अगर हो गुरु अश्टकम की पत्रिका तो उन तक पहुंचाओ तो आठ साल की उम्र में उनको दिख्षा लेने की इच्छा हुई कैसी सुन्दर मती है आजकल लोगों की उम्र पचास साल की हो जाती है पर दिख्षा लेने की इच्छा नहीं होती रिक्षा में बैठके घूमने की इच्छा होती चोपाटी पे जाओं सब चौपट करके आ जाते घर पे रोटी खाने का मज़ा नहीं आते चौपटी पे पाउँ भाजी खाने का मज़ा आते तो शंक्राचारे जी को आठ साल की उम्र में अपने गुरु गोविंद पादाचारे जी उनके गुरु का नाम दिक्षा लेने की इच्छा हुई है पैदल चले केरल प्रदेश से पैदल पैदल आठ साल की उम्र में तब उनका नाम केवल शंकर था आधी जगत गुरु शंक्राचारे जी बाद में पैदल चले दो महीने तक पैदल यात्रा की शंक्राचारे भगवान ने और पहुचे कहां इंदोर मध्यप्रदेश में इंदोर से सत्तर किलो मिटर दूर नर्मदा नदी के किनारे ओमकारेश्वर तीर्थ है जोतिरलिंग बारा जोतिरलिंगों में से एक ओमकारेश्वर सवराष्टे सोमनाथम्च श्रीशैले मलिकारजुनम अबहां उनके गुरुदेव रहते थे नर्मदा नदी के किनारे महापुरुषों ने पता नहीं कि नदी का किनारा बहुत पसंद किया शंक्राचारे जी के गुरू नर्मदा नदी के किनारे आकर बैठे तो अपने बापू साबरमती नदी के किनारे आकर के बैठे साबरमती नदी भी पुराणी की तीर्थ है पुराणों में उसकी साबरमती नदी की बड़ी महिमा है और आश्रे देखो साबरमती नदी में नर्मदा का पानी भी मिल रहा है नर्मदा और साबरमती दोनों साथ में बह रही इसलिए मुझे नर्मदा किनारे गाया हुआ शंक्राचारे जी का गुरु अश्टकम बहुत प्यारा लगता है और नर्मदा जहां साबर मती में मिल रही है वहां भी साबर और नर्मदा के तट पर सादक लोग शिबिरों में वैसे आश्रम में रोज सुबह संध्या के समय अमदाबाद आश्रम में गुरु अश्टकम का पाठ होता है नर्मदा किनारे लिखा गया साबर मती और नर्मदा जहां साथ में बह रही है उसके किनारे रोज उसका पाठ किया जाता तो यह जो गुरु अश्टकम है कईयों के पास पत्री का पहुँच चुकी जिनके पास नहीं पहुँची सेवाधारी पहुँचा हूँ आज मैं इस गुरु अश्टकम का रहस्य जो मेरी समझ में आ रहा है वो मैं आपके आगे रखने का विनम्र प्रयास करना चाहता हूँ और पाठ भी आपके पास पत्री का है आप देखिए पत्री का में पहली पंक्ती जो है और फिर हर पंक्ती आप गिन सकते हैं शरीरम, सुरूपम, तथा वा कलत्रम, बारा अक्षर होते हैं आप गिनियेगा शरीरम तीन, सुरूपम छे हुए, तथा आठ, वा, नौ, कलत्रम तीन होगे बारा, नौ, तीन, बारा है नहीं हर पंक्ती में बारा अक्षर ये गुरू अश्टकम के एक-एक पंक्ती के बारा अक्षर जो प्रीती पूर्वक पाठ करता है वो साधक रोज गणपती जी के बारा नामों का उच्चारन कर रहा है और उसके विग्न अपने आप गुरू और गणपती की क्रपा से दूर होंगे, होंगे और जरूर होंगे, हमारी निष्ठा पक्ती होनी चाहिए, उनकी तरब से देर नहीं होगे पहले, हम लोग गणपती जी के वो बारा नामों उच्चारन करके मुंबई नगरी के मालिक सिद्धी विनायक को मैं तो कई लोगों को कहता रहता हूँ के मुंबई नगरी को संभाले हुए है न तो यह सिद्धी विनायक, समुंद्र सिद्धी विनायक की शरम भरता है और भरता रहेगा और महालक्ष्मी बारा नाम गणपती जी के हम लोग दोहराएंगे, मैं बोलूँगा एक चरण आप सुनकर दोहराएगा सब बोलिएगा जो दूर दूर तक बैठे हैं सुनकर बोल सको तो कृपया जरूर बोलिए प्रणाम करो सिद्धी विनायक की प्रणम्य शिरसादेवं गौरी पुत्रम विनायकं भक्तावासं समरे नित्यं आयू कामार्थ सिद्धये प्रथमं वक्रतुंडंच एकदंतं दृतियकं तृतियं क्रश्न पिंगाक्षं गज वक्त्रम चतुर्थकं लंबोदरं पंचमंच शष्टं विकटमेवच शष्टं विकटमेवच शष्टं विकटमेवच संतमं विग्नराजंच धुम्रवर्णं तथाष्टमं नवमं भालचंद्रंच दशमं तू विनायकं एकादशं गणपतिं द्वादशं तू गजाननं द्वादशं तू गजाननं द्वादशेतानि नामानी त्रिसंध्यम्यपठे नरह नच विग्णभयं तस्य शर्वसिद्धीकरं प्रभो विद्यार्थी लभते विद्या धनार्थी लभते धनम पुत्रार्थी लभते पुत्रान मोक्षार्थी लभते गतिन जपेद गणपती स्तोत्रम शडभिरमासै फलम लभे सम्वत सरेण सिध्धिम्च लभते नात्रसंशय अश्टब्यो ब्रामने भ्यष्च लिखित्वाय समर्पयेत तस्य विद्या भवित्सर्वा गणेश अश्य प्रसादत इती श्री नारत पुराने संकट नाशन गणेश स्तोत्रम पूरुणम अब आप इसमें देखो बारह नाम हम लोगों ने उच्चारन किये और फिर इसकी फल शुरुती बताई विद्यार्थी अगर इसका पाठ करे तो बोले उसको विद्या प्राप्ति में सफलता मिल जाएगी कोई धन प्राप्ति के लिए करता है तो उसको धन की प्राप्ति होगी तीनो संध्या के समय कोई संतान हीन है पुत्र प्राप्ति के लिए करे तो उसको पुत्र प्राप्ति होगी और कोई मोक्ष पाने के लिए करे कि मेरा इसी जनम में मोक्ष हो जाए तो उसकी वो गती हो जपेद गणपती स्तोत्रम शड़ भिर्मा सैफलम लवेद छै मास में बोले अनुबव हो सकता है सम्वत सरेन सिद्धिम्चा लबते नात्र संशय एक वर्ष में बोले सिद्धी जरूर हो तो ये गणपती जी के बारह नाम और फिर उसकी जो फल्शृती बताई है गणपती जी जो है वो विवेक के देवता है और विवेक जीवन में बहुत जरूरी है कार बढ़िया हो पर श्टेरिंग न हो तो कार किस काम की मनुष्य शरीर तो बढ़िया है पैसा भी है गाड़ी है मकान दुकान सब है पर विवेक का श्टेरिंग जीवन में नहीं है तो वो जीवन किस काम का सोचिए भगवत गीता में एक शलोक आता है यानिशा सर्वभूतानाम तस्याम जागरति सैयमी जिस संसार की मोहकी रात्री में सब सोते हैं सर्वभूतानाम सर्वभूतानाम मतलब जो आदमी सत्संग नहीं सुन पाता भक्ती नहीं कर पाता वरत उपवास नहीं कर पाता उसकी गिंती पशू पक्षियों में ही की गई सर्वभूतानाम मतलब जैसे पशू पक्षि उनके जीवन में कोई वरत नहीं कोई नियम नहीं कोई सत्संग नहीं कोई नाम जप नहीं ऐसे ही जो मनुष्य होकर भी सत्संग नहीं सुन पाते जब तप नहीं कर पाते गुरू से हरी के नाम की दिख्षा नहीं ले पाते वो सर्व भूता नाम में आ गए पशू पक्षी की श्रेणी में उनको भगवान ने गिन लिया है ऐसे लोग धर्ती पे भार धर्ती पे भार व्रक्षों का नहीं है धर्ती पे भार परवतों का नहीं है धर्ती पे भार बड़ी-बड़ी इमारतों का नहीं है धर्ती पे भार उन लोगों का है जो भगवत भजन नहीं कर पाते जो व्रत उप्वास नहीं कर पाते महाशिवरात्री के दिन भी अन्न खा लेते है वेलेंटाइन डे याद रहता है महाशिवरात्री याद नहीं रहता क्या दुरुभाग्ये है उस जवान की जवानी को धिक्कार है कि महाशिवरात्री को जवान व्रत न कर पाए पर कई ऐसे जवान भी मैंने देखे रात रात भर शिवरात्री की रात जाग कर जब करते गुरु मंत्र का शिवजी के नाम का तो उनका यौवन वंदनी है करना चाहिए ये विवेक है और विवेक की होकर जीवन जीना ही गणपती की सच्ची पूजा है केवल मंदिर में जाकर दिया जला दिया ये बाहिये पूजा है जरूर पर विवेक की होकर जीवन नहीं जिया तो क्या गणश पूजा की विवेकी होकर जीवन जिया क्या खाना क्या न खाना क्या बोलना क्या न बोलना किसकी संगती करना किसकी न करना सतत गणेश पूजा है सबके कल्यान का भाव अपने दिल में रखना ये सच्ची शिव पूजा है ज्यान के प्रकाश को दिल दिमाग में रखना अंधेरे में न जीना ये सच्ची सूर्य पूजा है श्रद्धा खूब दिल में रखना ये सच्ची दुर्गा पूजा है और अपना अरद है उदार रखना दाइरा दिल नहीं दरिया दिल रखना ये सच्ची विश्णु पूजा है तो करें इस अर्थ में गणेश पूजा शिव पूजा, दुर्गा पूजा, सूर्य पूजा और विश्णु पूजा और इस अर्थ में अगर पूजा होगी गुरू बहुत राजी होंगे गुरू चाहते हैं कि मैं शिश्य को उस नजर से देखूं और उसका काम हो जाए गुरू वो घड़ी ढूंडते हैं कि काश वो एक घड़ी आ जाए जब शिश्य की सतपात्रता पूर्ण रूपेन विक्सित हो और मैं वो द्रश्टी डाल दूँ कि परम पिता ने पुत्र को देखा सूर्य ने घट जल में पेका घटक तोड जल जल में मिलाया ये ये घटना ये गुरू की द्रश्टी से गुरू की शक्ती से गटती ये अपनी साधना से नहीं हो सकती है कोई सोचे कि मैं साधना करके भगवत साक्षातकार कर लूँगा संभवी नहीं है भगवत के पांच में इसकंद में क्या प्यारी बात आती है इस संदर्ब में रहुगन राजा राज्य से उपराम होकर एकांत में गुरु के चरणों में आत्म साक्षातकार के लिए जा रहे थे कि उनका गुरु का आत्म ज्यान का सत्संग सुनू और मैं साक्षातकार करनू तर जाओं जा रहे हैं रास्ते में जड़भरत जी ने मैं विस्तार में न जाओं क्योंकि फिर अपना विशय जो है वो रह जाएगा रास्ते में जड़भरत जी ने रहुगन राजा को उपदेश दिया भागवत के पांचमें सकंद में इसका वरणन विस्तार से गर पे भागवत हो तो देख सकते हैं जड़ भरत जी ने का रहुगुणैत तपसानयाती ए रहुगुण राजा जो अनुभवतू करना चाहता है वो केवल बाहिय इस थूल तपस्या करने से नहीं होगा केवल सूर्य की बाहिय डंग से उपासना करने से नहीं होगा सूर्य को जल दे दिया ये सूर्य की उपासना नहीं है प्रकाश में जीना सबके प्रति सदभाव रखना सूर्य भगवान पक्षपात करते हैं कभी हिंदू को रोशनी दू मुसल्मान को न दू जहां से गंगा बहर है हो वहां मेरा प्रकाश पड़े पर जहां से गटर का नाला बहरा हो वहां मेरी सूर्य की किरने न पड़े नहीं गंदा नाला बहरा हो वहां भी सुर्य की धूप जाती और गंगा जल बहरा है गंगोत्री से गंगा सागर तक वहां भी सुर्य की केरणे पड़ रही है मंदिर के शिखर पर भी पड़ रही है तो सिनेमा थेटर के उपर भी तो पड़ रही है पक्षपात नहीं करते हैं हम भी अपने जीवन में कोई व्यक्ति गलत है तो उससे द्वेश न करें उसकी उपेक्षा कर दें कि यह हमारे लिए नहीं है नफरत की आग अपने दिल में न जलने दें क्योंकि जहां द्वेश की आग होगी वहाँ प्रेम नहीं पनप पाएगा अंगारा और अंगूर साथ में नहीं रह सकते हैं द्वेश अंगारा है इश्वर और गुरू के लिए प्रेम अंगूर अंगूर और अंगारा साथ में कैसे रहेंगे इसलिए भगवत गीता के बारवें भक्ति योग नामक अध्याय में भगवान ने कहा अध्वेश्टा यम्दूत का काम तुम क्यों अपने हाथ में लेते हैं कोई गलत है तो उसको अपने हाथ यम्दूत ठीक करेगा हम क्यों नफरत या दुएश अपने दिल में रखें हम सब के लिए प्रेम रखें होते ही कई लोग ऐसे अपनी आदत नहीं छोड़ पाते एक पेशन डॉक्टर के पास गया और का साब त्यब्यत ठीक नहीं है साब बहुत तकलिफ हो रही है पूरे शरीर में दर्द है परिशानी है साब कुछ अच्छा नहीं लग रहा है तो डॉक्टर ने कहा क्यों हिरालाल शराब पीते हो हाँ साब पीता तो हूँ पर आज छोटा पैक बनाना तब्यत खराब है यह डॉक्टर तुझे पीने के लिए पूछ रहा है डॉक्टर तो मरीज को पूछेगा न कि भई शराब तो नहीं पीते हो बीडी सिगरेट तो नहीं पीते हो तमाक और पान मसाला तो नहीं घाते हो हो बोले हाँ पीता तो हूँ पर आज छोटा पैक बनाना तो अब यह ठीक नहीं है इलाज कराने आया है पर अपनी आदत छोड़ने को तैयार नहीं अपनी पकड छोड़ने को तैयार नहीं दुराग्रह छोड़ने को तैयार नहीं तो तब्यत कैसे अच्छी होगी वीवेक गुजरात में शराब पर प्रति बंद है तो भी कई लोग तो पीते हैं न छुप कर गुजरात से फिर दमण आ जाते हैं शराब पीने के लिए और दमण में देखो तो हमें एक बार गया जगह जगह शराब की बड़ी बड़ी दुकाने गुजरात की कसर दमण में निकालते गो तो गुजरात में प्रती बनता एक डॉक्टर ने अपने क्लिनिक के बार बोड लगाया था यहाँ शराब गरंटी से छुड़ाई जाती तो एक आदमी आया बोले डॉक्टर शराब छुड़ा देते हैं आप गरंटी से छुड़ा देता हूँ तो डॉक्टर फिर जल्दी करो पुलीस ने मेरी आठ पेटियां जब्त कर लिये शराब की छुड़ा दो ना आप जराब अब वो किस अर्थ में लिखा था और ये क्या अर्थ लगा रहा हूँ जड़मती है ये जड़मती भगवान के नाम से दूर होती है जड़ता बुद्धी की राम एक तापस्तियतारी नाम कोटी खलकुमती सुधारी भगवान राम ने एक तापस्तिय रिशी की पत्नी अहिल्या का उद्धार किया पर भगवान के नाम ने कईयों की कुमती रूपी अहिल्या का उद्धार किया इसलिए भगवान का नाम गुरू के मुख से दिक्षा में लेने का विधान पर कई लोगों को ये काम जरूरी नहीं लगता है और काम जरूरी लगते हैं तो सत्संग और गुरू की दिक्षा जरूरी नहीं लगती उसको छोड़कर और जो जरूरी लगता है वो एक दिन ऐसे बिखर जाएगा ऐसे बिखर जाएगा जैसे रेत पे किये हुए हस्ताक्षर बिखर जाते हवा के जोंकों से सत्संग और दिक्षा को छोड़कर जो और जरूरी लगता है वो एक दिन ऐसे मिट जाएगा ऐसे मिट जाएगा जैसे पानी पे खींची हुई लकी रहें और पानी में पैदा हुए बुलबुले मिट जाते हैं देर कितनी लगती है पानी में उत्पन हुए बुलबुले को नश्टोने में कितनी नासमझिया पाल रखी कई लोगोंने एक आदमी मुंबई आया था पहली बार और डबल देकर बस देखी पहली बार तो बैठा कन्जेक्टर ने कहा कि नीचे फुल है उपर जाओ उपर गया तो लॉट कराया नीचे कन्जेक्टर ने कहा क्यों उपर भी जगा नहीं गया वो बोला नहीं जगे तो है पर उपर की बस में ड्राइवर नहीं बैठा है मैं ड्राइवर बिना की बस में नहीं बैठूंगा अपने को उस आदमी पर हसी आती है कि बिचारा पता नहीं था उसको ऐसे ही वे ना समझ है को जो सत्संग में नहीं बैठ पाते गुरू से दिक्षा लेने नहीं बैठ पाते इससे क्या होगा अरे इससे क्या नहीं होगा शंकराचारे इतनी उची हस्ती दिख्षा जरूरी समझते हैं दो महीने पैदल चले अपने गुरु से दिख्षा पाने के लिए यही तो सच्ची संपत्ती है मृत्यू के द्वारा जो छीनी न जा सके मृत्यू जो छुडा दे छीन ले वो संपत्ती नहीं है वो विपत्ती है इसलिए जो यह संपत्ती पा चुके हैं उनको खुब खुब धन्यवाद है जो नहीं पा सके हैं उनको पानी चाहिए यह सच्ची संपत्ती भाई, पिता, माता, इस्त्री, पुत्र, साथी इन में से कोई भी अपना सहायक अंतकाल में नहीं होता है अकेला ही जाना पड़ेगा न कोई साथ निबाएंगे तो शमजान तक और ज्यादा साथ निबाएंगे तो अगनीदान तक और क्या करेंगे तीसरा मना देंगे ज़्यादा से ज़्यादा बारवा मना देंगे और क्या गरुड पुरान पड़ देंगे आपके लिए और क्या करेंगे विचारे मरने के बाद करते हैं जो मर गया उसके निमित गरुड पुरान का पाठ करवाते मैंने तो जीते जी कर लिया क्या पता अपने मरने के बाद कोई करे न करे कर लो अब पर थोड़ा किया है पूरा नहीं किया क्योंकि अभी मरने वाला नहीं 2012 में तो बिल्कुल नहीं यह तो मूड बोलते हैं 2012 में प्रलय हो जाएगी प्रलय हो जाएगी जहां सिद्धी विनायक बैठाओं वाँ क्या प्रलय होगि जहां बापु जैसे समर्थ गुरू बैठे हो वाँ क्या प्रलय हो जाएंगे मूधता वश अदमी नजानें क्या क्या बोलता रहता है बे सिर्पेर की बाते करते रहते हैं और कोई मनों काम ही नहीं है ये ऐसा बोलने वालों को ऐसा नहीं होता मन में के माला लेकर थुड़ा राम राम करें तो कितना अच्छा चलो बोलते हैं 21 दिसंबर 2012 को प्रलै हो जाएगी तो कम से कम इतना तो बोलो भी प्रलै होने वाली है 2012 में सब लोग भगवान का नाम जपने लग जाओ वो तो बोलेंगे ही नहीं TRP बढ़ानी है बास दैशत दैशत लोगों में दैशत फैला नहीं तो हुआ और दैशत से मिलेगा क्या इनको दैशत से कुछ नहीं मिलेगा मिलेगा तो इश्वर और गुरु की रहमत से मिलेगा दैशत से क्या मिलेगा उल्टा शांती खो जाएगी लोगों की चैन खो जाएगा बीपी बढ़ जाएगा दवाओं का खर्चा बढ़ जाएगा मेंगाई के जमाने में इसलिए समाद में सुख, शांती, आनंद, अहलाद बड़े वो जरूरी है वो सत्संग से होता है नोपासिता मदम पास्यमया महांत तिर्थानी चास्तिक धया नहीं सेवितानी देवार्चनम्च विधिवन्द क्रतम कदापी तस्मात्वमे वशरणम्म मदीन बंधो हे भगवान, हे प्रभू, हे गुरुदेव, हे महादेव नोपासिता मदम पास्यमया महांत मैंने अभिमान छोड़कर आराधना नहीं की है आराधना उपासना भी की तो अभिमान रख कर के मैंने इतना अनुष्ठान किया है तुमने क्या किया है मैं चार बजे उट जाता हूँ, तुम आलसी हो, छे बजे उटते हो कईयों को इसका भी अभिमान होता है कि हम चार बजे उट जाते हैं तु तीन बजे उट जाना क्या हो जाएगा उल्लू रात बर जागता है तु तो प्यारे तीन बजे उटता है उल्लू रात बर जागता है बोलो क्या हो जाएगा उससे जीवन में अगर जागरण नहीं आया तो केवल बाहिय जागरण तो उल्लू का जागरण राद बर धोलक मंजीर लेकर गाते रहे गाते रहे गाते रहे सुबह सुरजुदे हुआ तो सो गए अरे क्या कर रहे हो वो ले जागरण किया है ये जागरण किया तुने तो हे भगवान मैंने ना तो अभिमान छोड़कर गुरू की और इश्वर की आराधना की और ना ही आस्तिक बुद्धी से तिर्थों का सेवन किया तिर्थ में भी लोग जाते हैं तो मानो घूमने फिरने जा रहे हैं तो हे भगवान मैंने आश्तिक बुद्धी से तिर्थों का सेवन भी नहीं किया नो पासितामदम पास्यमया महांतम तिर्थानि चास्तिक धया नहीं सेवितानी देवार्चनम्च विधिवन्न कृतं कदापी न मैंने कभी श्रद्धा से देव पुजा की नश्रद्धा से गुरु पुजा की इसलिए है दीन बंदू एक मात्र आप ही शरण है मेरी मैं आपकी शरण में हूँ तस्मात्वमेव शरणम मम दीन बंदू एक तुमी आधार दुर्वासना ममसदा परिकर्षयन्ती ए भगवान संजार की गंदी और बुरी वासनाएं हमें बार बार अपनी और खींचती है दुर्वासना ममसदा परिकर्षयन्ती बार बार मुझे अपनी और खींचती रहती है चित्तम शरीम पिरोग गणा दहन्ती और मेरा शरीर ये तो कभी कोई बीमारी कभी घुटने का दर्द कभी कमर का दर्द कभी पेट में दर्द कभी अजीरन कभी सिर दर्द ये शरीर तो रोगों का घर बना रहता है और ये मेरा जीवन नाम मात्र का मेरा जीवन है बाकी तो कब इस पर मौत अपना अधिकार जमाले कोई पता नहीं है बोलते हैं मैं मैं मेरा जीवन मेरा तेरा जीवन क्या और फिर कई तो गाते हैं मेरा जीवन कोरा कागज कोरा ही रहे गया अरे अभी प्रिंट आएगी तेरी बाहर को रहा क्या रहेगा